हेलो फ्रेंड्स, मैं Sushma Kohad, welcome to my channel knitting course. Friends, इस चैनल पर ये जो लेडीज़ half jacket मैंने सिखाना शुरू किया हुआ है, आज इसका ये पार्ट नंबर पाँच है। आज की इस वीडियो में मैं आपको फ्रंट के लेफ़्ट और राइट पार्ट में बॉर्डर के बाद डिजाइन और बटन पट्टी को कैसे सेट करना है, बटन होल कैसे बनाने हैं और अगर बटन पट्टी में झोल आए तो उसे कैसे सेट करना है ये बताऊँगी। तो चलिए फ्रेंड्स, आज की वीडियो शुरू करते हैं। तो ये देखिए फ्रेंड्स, इसके फ्रंट के दोनों पार्ट में मैंने 60-60 फंदे लिए हुए हैं। 60 में से 11 फंदे की बटन पट्टी है और 49 फंदे में मैंने इस बॉर्डर डिजाइन को एडजस्ट किया हुआ है। बॉर्डर के बाद अब हमें 11 फंदे ये बटन पट्टी के हैं और 49 फंदे में इस डिजाइन को कैसे बनाना है। ये ऊपर वाला जो डिजाइन है, इस डिजाइन को बनाने के लिए हमें 30 के मल्टीपल फंदे लेकर 17 फंदे एक्स्ट्रा रखने होते हैं, तो ये इस तरह से एडजस्ट हो जाता है। जब हम ऊपर वाले फंदे का हिसाब लगाएँगे तो 30 प्लस 17 करते हैं तो 47, यानी हमारे पास दो फंदे एक्स्ट्रा हैं। तो यहाँ पर ध्यान दीजिए फ्रेंड्स, ये देखिए, ये इस तरह से दोनों पार्ट में मैंने ये बॉर्डर डिजाइन और पट्टी को आपको सेट करना बताया था, तो इसी में मैं आपको ये डिजाइन सेट करना बताऊंगी। तो ये जो बॉर्डर के पार्ट है, ये आप इस तरह से तीन पार्ट बना लीजिए। चौदह सिलाइयों में एक पार्ट कंप्लीट होता है, तो तीन पार्ट जब आपके कंप्लीट हो जाएं तो ये ऊपर वाला जो डिजाइन है हमारा सीधी साइड से शुरू होता है। तो अब हम क्या करेंगे, एक एक सिलाई उल्टी साइड से इसकी यहाँ तक पूरी उल्टी बनाएंगे और पट्टी के फंदे पट्टी के हिसाब से बनाकर दोनों पार्ट में हम कंप्लीट कर लेंगे। तो ये देखिए फ्रेंड्स, इस तरह से ये इसका राइट पार्ट है और ये इसका लेफ्ट पार्ट है। तो राइट पार्ट में जैसे मैंने यहाँ पर ये डिजाइन सेट किया है वैसे ही मैं आपको यहाँ बताऊंगी। तो जब आपका ये बॉर्डर कंप्लीट हो जाए तो आपने एक सिलाई उल्टी साइड से दोनों पार्ट में पूरी उल्टी उल्टी बनाकर कंप्लीट कर देनी है। अब डिजाइन कैसे सेट करना है ये देखिएगा। राइट पार्ट में पहले हमारी बटन पट्टी बन रही है और उसके बाद हम यहाँ से डिजाइन शुरू करेंगे। लेफ्ट में सिर्फ इतना डिफरेंट आएगा, यहाँ से डिजाइन शुरू हो जाएगा और लास्ट में हमारी पट्टी आएगी। तो चलिए इसे बनाते हैं। पहले मैं ये 11 फंदे पट्टी के बना लेती हूँ। तो ये देखिए फ्रेंड्स, इस तरह से मैंने ये 11 फंदे पट्टी के बना लिए हैं। अब यहाँ पर ये मेरे 49 फंदे हैं, यानी ऊपर वाले डिजाइन को बनाने के लिए हमें फंदे चाहिए 30 के मल्टीपल प्लस 17, यानी दो फंदे हमारे पास एक्स्ट्रा हैं। तो फ्रेंड्स, अगर हम यहाँ पट्टी के साथ ज़्यादा फंदे उल्टे बुनते हैं तो इस पट्टी के साथ इसकी लुक अच्छी नहीं आएगी। तो हम क्या करेंगे, हमारे पास दो फंदे जो एक्स्ट्रा हैं उन्हें साइड में उल्टा बुनेंगे। और अगर आपके पास दो की जगह चार फंदे एक्स्ट्रा हों तो आपको यहाँ पर तीन फंदे स्टार्टिंग में उल्टे बनाने होंगे, तो लास्ट में आपके पांच फंदे उल्टे बच जाएंगे। तो यहाँ से हम डिजाइन बना रहे हैं, ध्यान दीजिए। देखिए, एक, और ये दो। पट्टी के बाद हम दो फंदे उल्टे बनाएँगे। फिर धागा पीछे करेंगे और अब इस डिजाइन को बनाना शुरू करेंगे, क्योंकि ये डिजाइन सीधी साइड से शुरू होता है और छह सिलाइयों में कंप्लीट होता है। तो तीन फंदे इस तरह से लूज करेंगे, आगे की साइड से हम इसमें ऐसे सिलाई डाल लेंगे और तीन फंदे का एक फंदा कर देंगे। अब दो फंदे सीधे, एक और ये दो, धागा अपनी तरफ, एक फंदा सीधा, धागा अपनी तरफ लपेट कर एक जाली बना देंगे, एक उल्टा, धागा अपनी तरफ रहे, एक फंदा सीधा बनाया, फिर धागा अपनी तरफ करेंगे और दो फंदे सीधे, एक और ये दो। इस फंदे को पलट के सीधा कर देंगे, पीछे की साइड से सिलाई डालकर दो फंदे का एक फंदा बना, सॉरी तीन फंदे का हम एक फंदा बनाएँगे। तो इनको पहले ऐसे लूज कर लीजिए। तो ये देखिए एक, दो और ये तीन, इन तीन को हम ऐसे लेंगे और तीन का एक कर देंगे। तो ये डिजाइन एडजस्ट हो गया। फिर धागा अपनी तरफ करेंगे और दो फंदे उल्टे बनाएँगे। अब हम इसका ये वाला डिजाइन बनाएँगे। तो धागा पीछे और छह फंदे सीधे, एक, दो, तीन, चार, पाँच और ये छः। धागा अपनी तरफ करके एक फंदा उल्टा और अब छह फंदे सीधे, एक, दो, तीन, चार, पाँच और ये छः। फिर धागा अपनी तरफ करेंगे और दो फंदे उल्टे। अब फिर से हमने यही वाला डिजाइन जो यहाँ पर आया है इसको सेट करना है। तो धागा पीछे करेंगे, एक, दो और ये तीन फंदे ऐसे लूज करेंगे, आगे की साइड से सिलाई डालकर तीन का एक करेंगे। अब दो सीधे, एक और ये दो, धागा अपनी तरफ, एक फंदा सीधा, धागा अपनी तरफ करके लपेट कर एक जाली डाल देंगे और एक फंदा उल्टा, धागा अपनी तरफ रहे, इस फंदे को सीधा बनाने से यहाँ जाली आ गई, फिर धागा अपनी तरफ और दो फंदे सीधे। इस फंदे को पलट के सीधा करेंगे, तीन फंदे को पहले ऐसे लूज कर लेंगे, फिर पीछे की साइड से सिलाई डालकर तीन का एक फंदा यहाँ कर देंगे। अब लास्ट में देखिए इस तरह से आपके चार फंदे बचेंगे। धागा अपनी तरफ कीजिए और इन चार फंदे को उल्टा उल्टा बना दीजिए। उल्टी सिलाई इस डिजाइन की पूरी उल्टी बनेगी और जो बटन पट्टी के फंदे हैं वो पट्टी के हिसाब से बना दीजिए। तो ये देखिए फ्रेंड्स, इस तरह से इसमें ये डिजाइन सेट हो गया है। अब यही सिलाइयों में आपने जैसे मैंने ये छह सिलाइयाँ इस डिजाइन की आपको बनानी सिखाई हुई हैं, तो आपको इसी तरह से इन सिलाइयों को रिपीट करना है। मैं आपको एक बार फिर से बनाकर दिखा देती हूँ। पहले पट्टी के फंदे बना लेने हैं। तो ये देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पर ये 11 फंदे हमारे बटन पट्टी के बन चुके हैं। यहाँ से ये डिजाइन शुरू होता है। तो वही दो फंदे ये उल्टे हैं तो इनको उल्टा बनाएंगे। धागा पीछे, आगे ये डिजाइन है तो तीन फंदे इस तरह से लूज करेंगे। आगे की साइड से सिलाई डालकर तीन का एक, अब एक फंदा सीधा, धागा अपनी तरफ करेंगे और एक फंदे को सीधा बना देंगे तो जाली आ गई। धागा अपनी तरफ, फिर एक फंदा सीधा, तो यहाँ भी जाली आ गई, क्योंकि फ्रेंड जो दो फंदे यहाँ कम होते हैं वो हमने यहाँ बढ़ा दिए हैं। धागा अपनी तरफ करेंगे, एक उल्टा, धागा पीछे, एक सीधा, धागा अपनी तरफ करेंगे और इस फंदे को सीधा बनाने से यहाँ जाली आ गई। फिर धागा अपनी तरफ और एक फंदे को सीधा बनाएंगे। इस फंदे को पलट के सीधा कर देंगे। पीछे की साइड से सिलाई डालकर तीन फंदे का यहाँ पर एक फंदा कर देंगे। तो इस तरह से ये डिजाइन बन गया है। धागा अपनी तरफ करेंगे और दो फंदे उल्टे, धागा पीछे, फिर छह फंदे ये सीधे, एक उल्टा, छह सीधे। तो फ्रेंड्स इस तरह से करते हुए देखिए ये जो बीच का डिजाइन है जहां हमारी केबल बनती है, ये छह सीधे, एक उल्टा और छह सीधे। जो डिजाइन यहाँ पर बनाया वही हमारा यहाँ सेम रिपीट हो गया है। और अगर आपकी बटन पट्टी लूज पड़ रही हो तो आपको कैसे करना है, ये जो आपके पार्ट हैं इनको सीधा करके देख लीजिए, आपको पता चल जाएगा कि ये जो पट्टी है ये ऊपर जा रही है और ये पार्ट नीचे है। तो आपको क्या करना होगा, ये देखिएगा, ये इसका जो राइट पार्ट है इसमें हम यहाँ से बुनना शुरू करेंगे और यहाँ के बटन पट्टी के 11 फंदे रहने तक इसे बुन लेंगे। तो ये देखिए फ्रेंड्स, ये इसकी जो राइट साइड का पार्ट है ये हमारा उल्टी साइड से ऐसे यहाँ तक जाएगा, क्योंकि इन दोनों पार्ट में शॉर्ट रोज करने का सिर्फ इतना ही डिफरेंट आएगा। जब आप इसके लेफ्ट में शॉर्ट रोज करेंगे तो यहाँ से बनना शुरू होएगा और ये 11 फंदे पट्टी के छोड़ देने हैं और यहीं से उल्टी साइड से टर्न कर लेना है। लेकिन इसका जो राइट पार्ट है उसमें हम उल्टी साइड से ऐसे बुनते आएंगे, पट्टी के फंदे छोड़ देंगे और यहाँ से हम टर्न कर जाएंगे। धागा अपनी तरफ ले आएंगे, इस एक फंदे को हम ऐसे स्लिप कर देंगे क्योंकि ये जो बनाया हुआ फंदा है इसे हम स्लिप करेंगे। फिर इसका जो नेक्स्ट फंदा है उसको हम बुनेंगे उल्टा, क्योंकि ये उल्टा ही है। अब यहाँ पर इस डिजाइन को बनाना है तो एक बार पूरा ही कंप्लीट करके दिखा देती हूँ। इन तीन फंदे को ऐसे लूज कीजिए, आगे की साइड से सिलाई डालकर तीन का एक कीजिएगा। ये देखिए इस तरह से आप इन्हें थोड़ा सा लूज ज़रूर कीजिए क्योंकि ये टाइट होते हैं। धागे को अपनी तरफ कीजिए और इस एक फंदे को सीधा बनाने से यहाँ जाली आ गई। फिर धागा अपनी तरफ और दो फंदे सीधे, एक और ये दो, धागा अपनी तरफ, एक उल्टा, धागा पीछे और दो फंदे सीधे। धागे को अपनी तरफ करेंगे, एक फंदा सीधा बनाएंगे, फिर धागे को अपनी तरफ करेंगे, इसे पलट के सीधा कर देंगे। पीछे की साइड से सिलाई डाल के तीन का एक करेंगे। अब दो फंदे उल्टे, और यहाँ पर क्योंकि ये इस डिजाइन की पांचवी सिलाई है तो इस पर ये केबल हमारी ट्विस्ट होएगी। तो इन तीन को छोड़ देना है। आगे की साइड से इन तीन फंदे को ऐसे लीजिए, तीन को उतार कर पीछे की साइड से आप ऐसे ले लीजिए और इनको इनके आगे डाल दीजिए। छह फंदे सीधे, एक, दो, तीन, चार, पाँच और ये छः। अब इधर के फंदे हमें ट्विस्ट करने हैं तो पहले धागा अपनी तरफ करेंगे, एक फंदे को उल्टा बनाएँगे, फिर धागा पीछे करेंगे। अब हमने इन तीन फंदे को छोड़कर इन तीन फंदे को पीछे की साइड से पहले लेना है और इन तीन को आगे से उतार कर हम पहले डाल लेंगे और इनको यहाँ पर, और ये छह फंदे अब सीधे बुन देंगे, एक, दो और ये तीन, चार, पाँच और ये छः। तो देखिए इस तरह से ये केबल हमारी ट्विस्ट हो गई है। जैसे यहाँ पर इस डिजाइन को बनाया ऐसे ही इसको यहाँ पर बुन देना है। तो इस तरह से फ्रेंड्स इसमें आपने ये शॉर्ट रोज बनानी है जिससे आपकी पट्टी का और इसका जो लेवल है वो एक बराबर हो जाएगा। तो आप पहले इसको रख के देख लीजिएगा, अगर पट्टी आपको लूज लग रही हो और ये इधर वाला पार्ट शॉर्ट लग रहा हो तो आपने इसमें शॉर्ट रोज करने हैं। और किसी किसी डिजाइन में क्या होता है कि ये वाला पार्ट ऊपर दिखेगा और पट्टी आपको शॉर्ट नज़र आएगी, तो सेम आपको शॉर्ट रोज बटन पट्टी में कर देनी है। और यहाँ पर देखिए ये थोड़ा सा आपको जो छेद नज़र आ रहा है इसको कैसे भरना है मैं ये भी बता देती हूँ। उल्टी साइड से इस सिलाई को ये वाला एक फंदा रहने तक मैं उल्टा बना लेती हूँ। तो ये देखिए फ्रेंड्स यहाँ तक इसे मैंने बना लिया है। अब देखिए ये इस फंदे के यहाँ से हमने जो शॉर्ट रोज की थी तो शॉर्ट रोज की वजह से यहाँ एक छेद आ गया है। तो इस फंदे को यहाँ पर लीजिए, इधर की साइड से एक धागा पहले यहाँ ले आइए और फिर इस फंदे को इसके साथ लेकर दो का एक कर दीजिए। अब देखिए बटन पट्टी के जो हमारे ग्यारह फंदे हैं वो सेम ही हैं, हमने सिर्फ इसके नीचे से एक धागा उठाया था तो ये छेद हमारा ऐसे भर जाएगा। अब ठीक वैसे ही बनाएँगे, ये पट्टी में से फंदा है तो इसको सीधा बुनेंगे, धागा अपनी तरफ, एक उल्टा एक सीधा, ऐसे करते हुए इसे हम कंप्लीट करेंगे। तो फ्रेंड्स इस तरह से ये इसके राइट पार्ट में डिजाइन एडजस्ट हो गया है, पट्टी सेट हो गई है। शॉर्ट रोज मैंने करना बता दिया है, अगर पट्टी आपको लूज लगे तो इस तरह आपको शॉर्ट रोज करनी है और अगर आपको पट्टी शॉर्ट लगे और ये पार्ट आपको लूज करे तो सेम आप इसमें शॉर्ट रोज कर दीजिए। अब आ जाइए इसके लेफ्ट पार्ट में। लेफ्ट पार्ट में अब डिजाइन कैसे बनाना है, आप इस पार्ट में देखिए यहाँ पर हमारे चार फंदे उल्टे आए हैं तो डिजाइन हमारा यहाँ से स्टार्ट हो रहा है, तो हम पहले चार फंदे उल्टे बनाएँगे। देखिएगा एक, दो, तीन और ये चार। फिर धागा पीछे करेंगे और इस वाले डिजाइन को हम बनाएँगे। तो एक, दो और ये तीन फंदे को इस तरह से लूज करेंगे। आगे की साइड से सिलाई डालकर तीन फंदे का एक करेंगे। दो फंदे सीधे एक और ये दो। धागा अपनी तरफ कर लेंगे, एक फंदा सीधा बनाएँगे। धागा अपनी तरफ करके लपेट कर जाली बना देंगे, एक उल्टा। धागा अपनी तरफ रहे, एक सीधा, फिर धागा अपनी तरफ करेंगे और दो फंदे सीधे, एक और ये दो। इस फंदे को पलट के हम सीधा कर देंगे। पीछे की साइड से सिलाई डालकर तीन फंदे का एक फंदा इस तरह से बना देंगे। तो फंदे को आप पहले थोड़ा सा लूज जरूर कीजिएगा और फिर तीन का एक कर दीजिएगा। तो ये डिजाइन यहाँ पर बन गया है। अब धागा अपनी तरफ और दो उल्टे, एक और ये दो। अब ये जो बीच वाला डिजाइन है ये बनाना है। तो धागा पीछे करेंगे और छह सीधे, एक, दो, तीन, चार, पाँच और ये छः। धागे को अपनी तरफ करेंगे, एक उल्टा और फिर छः सीधे, एक, दो, तीन, चार, पाँच और ये छः। धागे को अपनी तरफ करेंगे और गैप वाले जो दो फंदे हैं उन्हें उल्टा बनाएँगे। फिर से हम इस वाले डिजाइन को बनाएँगे। तो एक, दो और ये तीन, इनको लूज करेंगे। आगे की साइड से इस तरह से तीन फंदे का एक फंदा कर देंगे। अब दो फंदे सीधे, एक और ये दो। धागा अपनी तरफ करेंगे, एक फंदा सीधा। धागे को अपनी तरफ करेंगे, लपेट कर एक जाली डाल देंगे, एक उल्टा। धागा अपनी तरफ रहे, एक सीधा, फिर धागा अपनी तरफ करेंगे और दो फंदे सीधे, एक और ये दो। अब इस फंदे को पलट के सीधा कर देंगे और पीछे की साइड से सिलाई डालकर तीन फंदे का यहाँ एक फंदा कर देंगे। अब यहाँ पर देखिएगा, इस पट्टी से इधर हमारे दो फंदे बचे हैं। धागा अपनी तरफ करेंगे और इन्हें उल्टा बनाएँगे। देखिए, एक और ये दो। अब यहाँ से हमारे बटन पट्टी के फंदे शुरू होते हैं, तो इनमें अब हमने जो है बटन होल बनाना है। तो देखिए फ्रेंड्स, बटन होल कैसे बनाएंगे। ये जो हमारे बटन पट्टी के ग्यारह फंदे हैं, इसमें से हम पांच फंदे बना लेंगे। तो देखिए, धागा पीछे करके एक सीधा, एक उल्टा, एक सीधा, तीन हो गए। धागा अपनी तरफ, एक उल्टा, चार, धागा पीछे, एक सीधा। तो छह फंदे इधर हैं और पांच फंदे इधर हैं। यहाँ हम बटन होल बनाएंगे।
अगर आपका ये जो छठा फंदा है सीधा हो तो आपने क्या करना है, इस तरह से लपेट कर एक जाली डाल देनी है और इसे सीधा बना देना है। लेकिन अगर आपकी बटन पट्टी इस तरह से सेट हो रही हो कि छठा फंदा आपका उल्टा हो तो देखिए एक और ये दो, इस तरह से दो बार धागे को लपेट देना है और इस फंदे को उल्टा बना देना है। तो दोनों ही तरह से आपका इसी तरह से करना है। सीधा होगा तो एक बार लपेट कर धागा अपनी तरफ छोड़ दीजिए, फिर उसे सीधा बनाएंगे तो दो बार धागा अपने आप लपेट जाएगा। और अगर उल्टा हो तो डायरेक्ट ऐसे दो बार लपेट कर इसे उल्टा बना दीजिए। अब हम आगे के फंदे बना देंगे। अब आ जाइए इसकी उल्टी साइड पर। उल्टी साइड पर हम इसके ये छः फंदे बनाएंगे। उल्टा है तो फंदा उल्टा बनाया जाएगा और सीधा है तो सीधा बनाया जाएगा। ये देखिएगा, ये हमने इस तरह से पाँच और ये हमारा छठा फंदा हमने बना लिया। अब छह फंदे के बाद देखिए ये वाली जाली है, धागा अपनी तरफ करेंगे और इस जाली को ऐसे उल्टा बुनेंगे और दोनों को हम ऐसे उतार देंगे। इसका नेक्स्ट फंदा यहाँ पर हमारा उल्टा है तो हम इसको उल्टा ही बुनेंगे। अब एक फंदा इसमें हमारा बढ़ चुका है, इसे हम नेक्स्ट लाई पर घटा देंगे। अब जो फंदे सीधे हैं उनको सीधा बनाइए और जो उल्टे हैं उन्हें उल्टा बनाइए। पट्टी के आगे के जो डिजाइन के फंदे हैं ये सारे उल्टे बनेंगे। इस तरह से उल्टी साइड की मैंने सिलाई बना ली है। अब इस फंदे को कम कैसे करना है वो भी बताऊंगी और एक बार इस डिजाइन को बुनना फिर से बता देती हूँ। आगे आपको फिर वह छः सिलाइयाँ रिपीट करनी है। तो ये इसकी तीसरी सिलाई आ गई है। एक, दो, तीन और ये चार फंदे आप उल्टे बनाइए, धागा पीछे कीजिए, एक, दो और ये तीन फंदे ऐसे लूज करके आगे की साइड से सिलाई डाल के तीन का एक कर देंगे। अब एक फंदा सीधा, धागा अपनी तरफ, एक फंदे को सीधा बनाने से जाली आ गई, फिर धागा अपनी तरफ, फिर से एक सीधा, धागे को अपनी तरफ ले आएंगे, एक उल्टा, धागा पीछे, एक सीधा, धागे को अपनी तरफ करके इस फंदे को हम सीधा बना देंगे। तो जाली आ गई, फिर से धागा अपनी तरफ, एक सीधा। अब देखिए यहाँ तीन का एक करेंगे, इस फंदे को पलट के सीधा कर देंगे, पीछे की साइड से सिलाई डालकर तीन का एक कर देंगे। इन्हें हम पहले थोड़ा सा लूज करेंगे और फिर तीन का एक करेंगे। अब धागे को अपनी तरफ करेंगे, दो उल्टे और बीच में वाली जो केबल है यहाँ वाली, इसके छह फंदे सीधे, एक, दो, तीन, चार पाँच और ये छः। फिर धागा अपनी तरफ़ करेंगे, एक उल्टा और छः सीधे। और आगे का जो डिजाइन है जैसे यहाँ पर बनाया ठीक ऐसे ही बना देना है। तो ये देखिए फ्रेंड्स, यहाँ तक इस डिजाइन को बनाने के बाद ये दो फंदे हमारे उल्टे हैं तो उल्टे आएँगे। अब धागा पीछे करके यहाँ पर ये जो 11 फंदे बटन पट्टी के हैं, अब ये जो हमने एक एक्स्ट्रा जाली से बढ़ाया था उसको कम करेंगे। एक सीधा, एक उल्टा, एक सीधा, एक उल्टा, फिर धागा पीछे करेंगे और ये एक फंदा सीधा। तो ये देखिए इधर के हमने पांच फंदे बना लिए हैं। अब ये जो जाली वाला फंदा है ये आपको यहाँ पर कम करना, इसे और इस फंदे को लेंगे और दो का यहाँ एक कर देंगे। तो ये देखिएगा यहाँ पर हमारा ये बटन होल भी बन गया है और इस तरह से बनाया गया बटन होल बहुत अच्छा बनता है। बटन लगाने पर ये कटता नहीं है धागा, ना ऊपर का और ना ही नीचे का। और अब आगे के फंदे भी हम इस तरह से बुन लेंगे। तो फ्रेंड्स इस तरह से आप इसमें अपने हिसाब से जितने जितने दूरी पर बटन होल छोड़ना चाहें उतने उतने छोड़ सकती हैं। और शॉर्ट रोज अगर इस पार्ट में करनी होगी तो आप यहाँ से बुनना शुरू कीजिए, यहाँ तक बनाने के बाद फिर टर्न कर जाइए, फिर नेक्स्ट लाई आप इस तरह से पूरी बना दीजिए। तो पट्टी का जो झोल है वो भी ख़त्म हो जाएगा। तो इसमें मैंने जो बटन होल बनाए हैं तो देखिए इसका जो फर्स्ट बटन होल बनाया है वो यहाँ पर बनाया है, फिर यहाँ पर मैंने दूसरा बनाया है और ये तीसरा। और अभी मैं इसमें दो बटन होल और बनाऊंगी, इस जैकेट में मैं पांच बटन लगाऊंगी। तो फ्रेंड्स इस तरह से आप इसमें बॉर्डर के बाद डिजाइन को, बटन पट्टी को सेट कीजिएगा, बटन होल बनाइएगा, पार्ट में अगर झोल आए तो उसे इस तरह से ठीक कीजिएगा। अगर आपको आज की वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज़ आप इसे लाइक कीजिए, अपने सभी फ्रेंड्स ग्रुप में इसे शेयर कीजिए। चैनल पर नए हैं, सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ज़रूर प्रेस कीजिए ताकि आने वाले सारे वीडियोज़ के नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल सके और आप मेरे चैनल के सारे वीडियो सबसे पहले देख सकें। Thank you.